गुद्वानिंग स्टुदेंट्स मैं आप लोग लेक साइस बंट पॉइंट थरी का कॉश्चन नम्बर थर करा रहा हूं तो द्यान दें मतलब आपन को एक नम्बर दिया हुआ है जिसे आपन पि अपॉइंट करना है कोश्चन है जीरो पॉइंट सेट्ट्ट थिक है तो इसको अपन एस्यूं कर लेंगे लेड़ से x is equal to 0.6 dash ठीक है then इसके बाद इसके उपर dash लगा हुआ है और बार लगा हुआ है तो ये number बार बार repeat होता है तो इसको अपन ऐसा लख सकते है x is equal to 0.6666 इसको अपन इसको लख सकते हैं ठीक है आप द्यान दें इसमें only 1 digit के उपर बार लगा हुआ था ठीक है इसी लिए दोनों साइड के इसको multiply करेंगे 10 का अगर 2 digit cube लगा होता तो 100 का और अगर 3 digit cube लगा होता तो 1 था Al simpl ash करेंगे इसमें बोच साइड की कीस का multiply करतेंगे 10 का तो यहां लेखेंगे on multiplying 10 in both sides ठीक है दौना साइट अबन इसका multiply कर देंगे 10 का तो यहाँ आएगा 10 multiply x is equal to 10 multiply 0.6666 ठीक है तो यहाँ हो जाएगा 10x is equal to 6.666 एक बाट एसे में shift हो जाएगा क्योंकि multiply 10 का हो रहा है अब यहाँ 10x as it is रहेगा 10x is equal to 6 plus 0.666 ठीक है अपने इसको अलग लेखा और इसको अलग लेखा अब यह बार बार रिपीट हो रहा है तो इसको पन as it is ऐसा लेख सकते हैं जैसा question दे 0.6 बार या डैस ठीक है क्योंकि यह बार बार रिपीट हो रहा है और इसको पन ने कैस्यूम किया था x तो इसके place पर अपन क्या पटब कर सकते हैं x ठीक है इसका transpose कर देंगे 10x-x is equal to 6 so 9x is equal to 6 so x is equal to 6 upon 9 3 2 जा 6 3 3 जा 9 so x is equal to 2 upon 3 तो जो अपन लोगों को एक number दिया होता 0.6 उसको अपन ने किसमें convert कर दिया upon में मतलब P upon Q के form में 2 upon 3 के form में अपन ने इसको क्या कर दिया है convert कर दिया है मतलब इसका answer क्या होगा 2 upon 3 जो की P upon Q का form है ठीक है P मनलब 2 and Q मनलब 3 तो ये question में ने complete हो चुका है next video में मैं आपको next question कराऊँगा thank you